कैसे हो आप सब लोग? आई होप एकदम मस्त हो। भाई अभी देखोगे हमारे सामने प्रेजेंट है टीवीएस की जुपिटर। और भैया ये जुपिटर का ना आज मैं आपको प्रॉपर रिव्यू करके बताऊंगा, प्रॉपर अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा। लेकिन भाई ये एक्सपीरियंस देखो, अभी गाड़ी लिए हुए ये दो मंथ भी नहीं कंप्लीट हुआ और भाई साहब ये क्या है देख रहे हो। इसके अलावा ये देखो यहाँ पे बॉडी, ये देख रहे हो बॉडी, देख रहे हो, ये देख रहे हो यहाँ पे लेयर पूरा का पूरा भाई खराब। अब मैं आपको आज के इस वीडियो में ये बताऊंगा कि आप भी अगर ये स्कूटर लेना सोच रहे हो तो आप लोगे या नहीं लोगे, माइलेज कैसी है, टॉप स्पीड कैसी है, इसके साथ साथ इसका पावर कैसा है। आज मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं, क्योंकि अभी तक मैं इस स्कूटर को लगभग लगभग 1100 प्लस किलोमीटर राइड कर चुका हूं। यहाँ पे आपको देखो 1187 किलोमीटर जो है ना अभी तक मैं इसको चला चुका हूं। और भैया ग्यारह सौ सत्तासी किलोमीटर चलाने के बाद ना मैं आपको इसका मेरिट बताऊंगा, इसका डीमेरिट बताऊंगा, इसका बिल्ड क्वालिटी टेस्ट बताऊंगा और इसका माइलेज टेस्ट बताऊंगा। आखिर दो दो बार, तीन तीन बार मैंने माइलेज टेस्ट करा, बिल्ड क्वालिटी चेक करा, इसके बाद इसका मेरिट क्या मुझे अच्छा लगा, सबसे अच्छा फीचर्स क्या लगा, इसमें कुछ कुछ दिक्कत है, वो दिक्कत क्या है, आप खरीदते हो तो आपको भी वो फेस करना पड़ेगा, उसका क्या सॉल्यूशन है, सारा चीज आपको आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो देखो भैया, सबसे पहले तो मैं मेरिट की अगर बात कर लूं तो इसका जो हेडलाइट सेक्शन है ना ये बहुत अच्छा है, इसका कोई जवाब नहीं है, बेस्ट माना जाएगा। अगर 10 आउट ऑफ 10 रेटिंग दिया जाए तो इसका हेडलाइट जो है वो बहुत अच्छा है। इसके अलावा इसका स्मार्ट कनेक्ट, ये जो स्मार्ट कनेक्ट है इसको बहुत लोग को अभी आता नहीं है कैसे यूज करना होता है। तो देखिए भैया, अभी मैं आपको अपना फोन दिखा कर दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पर एक टीवीएस कनेक्ट ऐप है, दिख रहा है ऐप। अब ये टीवीएस कनेक्ट ऐप को आप कनेक्ट करोगे ना तो एक नंबर आता है जो कि आपके सीट को, सीट को ओपन करने के बाद एक नंबर वहां लिखा रहता है, वो नंबर से कनेक्ट करना होता है। और सबसे अच्छा चीज फाइंड मी, देख रहे हो, अभी मैं अलाउ करता हूँ, ठीक है, अभी देखना फाइंड मी, ठीक है, ऑटोमेटिक देखना भाई, लाइट जल गया ना। तो ये फीचर्स जो है वो मुझे इसका मेरिट लगा, वो अच्छा लगा फीचर्स। साथ ही साथ कनेक्टेड लाइट देख रहे हो कितना प्यारा लग रहा है देखने में, काफी अच्छा लग रहा है देखने में। इसके साथ साथ इसकी टायर जो है ना, बहुत लोग कहते थे कि भैया ये 12 इंच की टायर कितना ज्यादा मददगार साबित हो सकती है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। जब मैं हाईवे पर इसको चलाता हूँ तो भैया 86 किलोमीटर, 87 किलोमीटर का टॉप स्पीड खींच देता हूँ, फिर भी कहीं नहीं लगता कि टायर से दिक्कत है। 12 इंच का टायर हमारे लिए दिक्कत कर रहा है, इसको 17 इंच होना चाहिए था भाई, स्कूटर में तो 17 इंच होगा नहीं, बट एनीवे बहुत अच्छा इसका टायर है।
ब्रेकिंग की मैं बात कर लूँ ना तो भैया बाकी जो स्कूटर मैंने चलाया, जैसे एक्टिवा भी मैंने चलाया, तो एक्टिवा का ब्रेकिंग कहीं ना कहीं मुझे अच्छा नहीं लगा। अब कैसे अच्छा नहीं लगा मैं बताता हूँ आपको। देखो एक्टिवा मैं चलाया, एक्टिवा चलाने से मैं क्या हो रहा था कि भैया जैसी ब्रेक लेता ना, जो पीछे का जो टायर है ना वो थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे करने लगता, मतलब इनबैलेंस हो जाता, तो वहां पे आपके गिरने का, एक्सीडेंट होने का चांसेस ज्यादा होते हैं। बट ये इसमें मैं ऐसा कभी फेस नहीं करा। मैं लगातार इसको 100-100 किलोमीटर, 120 किलोमीटर चलाया, लेकिन ब्रेकिंग के मामले में अगर मैं बात करूं तो हमें कहीं से भी कोई भी दिक्कत नहीं हुआ। ब्रेकिंग इसका नो डाउट बहुत अच्छा है। 130 एम एम का ब्रेक डायमीटर मिलता है, 12 इंच का टायर मिलता है। अब हमारे भाई लोग क्या क्वेश्चन पूछते हैं कि भैया इसका जो पेट्रोल टैंक है वो नीचे है, तो कहीं अगर मान के चले उबड़ खाबड़ में चलेंगे, ब्रेकर पे सटेगा तो पेट्रोल हमारा लीक नहीं करेगा, टूटेगा फूटेगा नहीं। तो मेरे भाई ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसके नीचे भी जो है ना एक मेटल का बहुत अच्छा परत लगाया हुआ है, मेटल का कवर किया गया है, जिससे कोई भी दिक्कत नहीं हुआ, क्योंकि ये पहली बार नहीं दिया है। 110 सीसी में पहली बार आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक वाला मिलता है, बट पहले इसका एक्सपेरिमेंट 125 सीसी के स्कूटर में कर लिया गया था, तो कोई दिक्कत नहीं हुआ था। इसके बाद मैं अब आपको थोड़ा सा इसका एक दो मेरिट और बताता हूँ। देखो सबसे अच्छी चीज क्या है इसमें, यहाँ पर मैंने ऑन किया, पूरा का पूरा भाई घर का सामान हो, अपना हेलमेट हो, चश्मा हो, सब कुछ मैं रख लेता हूँ। 33 लीटर का बूट स्पेस का कैपेसिटी। अब बहुत भाई लोग ये भी बोल रहे थे कि भैया 10 किलोमीटर चलाने के बाद ये जो पार्ट है ना पूरा का पूरा हिट हो जाता है, तो भाई भाई मेरे इंजन यहीं पर है, तो इंजन है तो हिट होगा, और ये मेटल फाइबर बॉडी है ना, मेटल तो है नहीं, फाइबर बॉडी है, हिट होगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, इससे परेशानी की कोई बात नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है, बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ इसका पीछे का कनेक्टेड लाइट जो है ना वो काफी ज्यादा लाजवाब लगता है। इंजन की अगर मैं बात कर लूं तो भाई 110 सीसी में इन्होंने 113 सीसी का इंजन लगा दिया है, जो कि बहुत अच्छा है। पावर के मामले में सस्पेंशन में कोई भी दिक्कत नहीं होता है, काफी गड्ढे वाले एरिया में भी मैं लेकर जाता हूँ ना, फिर भी हमें सस्पेंशन में कोई भी दिक्कत नहीं होता है, थोड़ा सा भी जर्क महसूस नहीं होता है। हाँ, लेकिन एक परेशानी क्या होती है मैं बताता हूँ आपको। देखो आप जब भी सुबह सुबह इस स्कूटर को लेकर निकलोगे ना, तो भैया स्टार्ट करके थोड़ा सा छोड़ देना। अब स्टार्ट करके थोड़ा सा छोड़ देना, भाई यार तुम क्या बोल रहे हो, देखो मैं बता रहा हूँ, यहाँ से स्टार्ट हुआ, स्टार्ट हो गया। अब इसको ना कम से कम एक मिनट के लिए छोड़ देना ऐसे, अगर नहीं छोड़ोगे तो इसका जो फ्यूल है वो पूरे पार्ट्स में नहीं जाता है, तो वहां पे थोड़ा सा थक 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 टाइप से करता है ना। जब से इंजन रेस नहीं हो, इंजन हीट नहीं हो थोड़ा सा, तब तक इसको छोड़ देना, उसके बाद राइड करना काफी अच्छा रहता है।
और ये गलती आप लोग बिल्कुल भी नहीं करना कि ब्रेक लेकर और पूरा का पूरा इसका एस्केलेटर को ले रहे हैं, ये गलती मत करना। स्टार्टिंग में जब आप सुबह सुबह अपने स्कूटर को निकालते हो चलाने के लिए, तो इससे अगर आप ऐसा करते हो तो आपका इंजन पे बहुत जल्दी असर पड़ेगा, खराब भी हो सकता है। लेकिन अगर आप नहीं करते हो तो इंजन आपका लॉन्ग लास्टिंग चलने वाला है। तो ये तो चीज़ें थी जो कि मैं एक्सपीरियंस किया तो सोचा मैं आपको शेयर कर दूं। बट हाँ भाई, डीमेरिट तो बता दो मेरे भाई। तो देखिए डीमेरिट की अगर मैं बात करूं तो भाई यार एक बार ये स्कूटर और ऑटोमेटिक मैं देख रहा हूं कि यार ये अपने हाथों में आ गई, क्या है भाई, ये देख रहे हो क्या है ये, बिल्ड क्वालिटी देख रहे हो। तो कहीं ना कहीं ना भाई फीचर्स तो दे दिया है इसमें, फीचर्स मतलब अभी तक मुझे नहीं लगता कि 125 सीसी के स्कूटर्स में और कोई भी स्कूटर में ऐसे फीचर्स हैं, ठीक है। फीचर्स वाइज नो डाउट बहुत ज़्यादा अच्छा है, बट क्या बिल्ड क्वालिटी है इसका? नहीं है भाई। देखो मैं चेक कराता हूँ, देख रहे हो, सुन रहे हो आवाज, सुन रहे हो, सुन रहे हो, ये सुनो, सुन रहे हो। एक बार अगर गिर गया ना तो पूरा का पूरा बॉडी डैमेज हो जाएगा। ये है भाई इसकी सच्चाई जो मैं आपको आज बता रहा हूँ, ठीक है। दूसरा क्या इसका मुझे क्या डिमेरिट लगा भाई, इससे पहले मैं हीरो का भी बाइक चलाया, हीरो का स्कूटर भी चलाया, सर्विस कॉस्ट जो है ना कहीं ना कहीं इसका ज्यादा लिया जाता है, इंजन ऑयल का कॉस्ट ज्यादा लिया जाता है in comparison to Hero, in comparison to Honda Activa, in comparison to Suzuki Access, Suzuki Avenis, in comparison to Yamaha Ray ZR 125। इन सब स्कूटर से ना इसका जो मेंटेनेंस है वो कहीं ना कहीं ज्यादा देखना पड़ता है, ज्यादा पे करना पड़ता है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। मैंने जब फर्स्ट सर्विस कराया था तो मैं फाइव नाइन्टी फोर रुपीज पेड किया था। फर्स्ट सर्विस में क्या करते हैं, कुछ नहीं भैया, इंजन ऑयल चेंज करते हैं, उसके अलावा ये कुछ नहीं करते हैं। अब बताइए ना, इंजन ऑयल चेंज कराने के बाद, थोड़ा सा ब्रेक टाइट कराने के बाद shampoo polish engine flakes use कर दिए, ये वो मतलब अपना बिल बढ़ाने के लिए ये सारी चीजों को यूज करके इन्होंने पांच सौ चौरानवे रुपए का बिल बना दिया। तो कहीं ना कहीं ये स्कूटर को पालना मतलब थोड़ा सा सर्विस कॉस्ट जो है, इसका जो मेंटेनेंस है वो आपको ज्यादा पड़ेगा। इसके साथ साथ अब मैं माइलेज बताता हूँ आपको। तो देखो भैया, अभी मेरे साथ ना इंसिडेंटली, अब पता नहीं यार मेरे साथ एक और बंदा बैठा हुआ था, जब मैं अभी रिसेंटली में जो माइलेज निकाल रहा था ना, उसमें मेरा ये जो स्कूटर है आफ्टर सर्विस के बाद भी 31 का माइलेज देता है। और भाई मुझे भी ये विश्वास नहीं होता कि यार ये स्कूटर 31 का माइलेज कैसे देगा, बट कोई नहीं, हो सकता है मेरे से मिस्टेक होगा या हम लोग दो लोग बैठे हुए थे तो दोनों का वेट ऑलमोस्ट मिलाकर 150 केजी हो जाएगा, तो 150 केजी लेकर इसका, और हम लोग पूरा स्कूटर को टॉप स्पीड पे चला रहे थे, तो हो सकता है कि माइलेज कम दिया होगा, बट ये जो स्कूटर है आपको आराम से 50 तक का माइलेज देती है। तो कहीं ना कहीं ये डार्क रियलिटी है। अगर आपको लंबे डिस्टेंस के लिए एक स्कूटर खरीदना चाहते हो और पता चला आप यही खरीद लिए और डेली आपका रनिंग 25, 50, 100 किलोमीटर है, वो भी एक पिलियन के साथ, तो आपको भैया माइलेज नहीं मिलेगा। ये चीज आप अपने दिमाग में गांठ बांध लेना, उस समय आपको माइलेज नहीं मिलेगा। ओके, इसके साथ साथ प्राइस की मैं बात कर लूं तो अभी तक ना टोटल इसमें तीन चार वेरिएंट आए हैं। टॉप वेरिएंट में आपको किक नहीं मिलता है, डिस्क मिलता है, और हमारा जो है वो सेकंड टॉप है जिसमें डिस्क नहीं मिलता है बट भैया किक मिलता है। तो मैंने इसको परचेज करा था एक लाख चार हजार रुपया ऑन रोड प्राइस पड़ा था। इसके साथ साथ इसमें भी डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है। यहाँ पर भी मैं आपको दिखाऊं तो डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है। यहाँ पर यूएसबी चार्जिंग सॉकेट मिलता है जिससे मैं अपने फोन को भी बड़े इजीली चार्ज कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको ग्लोब बॉक्स टाइप से देखने को मिलता है जिसमें मेरा ये माइक है और मेरा ये एक दवा है भाई, देख रहे हो, एनी टाइम मैं इसी में रखकर चलता हूँ। इसके साथ साथ इसमें इंटेलीगो असिस्ट फीचर्स मिलता है। ये इंटेलीगो को ऑन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस एक बार ऐसे प्रेस करना है और एक बार ऐसे ले लेना है, ऑटोमेटिक आपका जो स्कूटर है वो स्टार्ट हो जाएगा अगर कहीं आप मार्केट में रहते हो तो। हाई बीम लो बीम करने के लिए लाइट असिस्ट है, पास लाइट के लिए लाइट है जो कि काफी काम का चीज है, टर्न इंडिकेटर है। इसी में भाई मैं एक चीज बताना भूल गया, टर्न इंडिकेटर को अगर थोड़ी देर तक ऐसे प्रेस करके रखोगे ना तो ये देखो, देख रहे हो, हजार लाइट भी जल गया रे भाई। यहाँ पर आप देखोगे तो हजार लाइट भी जल गया। तो ये सारी फीचर्स हैं जो कि इस Tvs Jupiter 110 cc को यूनिक बताती हैं। बट हाँ भाई, अगर मैं बात करूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी की तो पर्सनली मुझे थोड़ा सा इशू लगा यार, ये लेते के साथ ना आगे साइड से इसका पचकना शुरू हो गया, ये निकलना शुरू हो गया। तो ये था हमारा प्रॉपर ओनरशिप एक्सपीरियंस। ये मैं यूट्यूबर के वास्ते नहीं बता रहा हूँ, ये मैं स्कूटी खुद ब खुद परचेज किया हूँ सिक्स ऑफ सितंबर को, 6 सितंबर को मैंने ये परचेज करा था और अभी दो महीना कंप्लीट हो गए हैं इस स्कूटर को परचेज किए। दो महीने में मैंने जो फेस किया वो मैं आपको आपके सामने बताया। अब आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको ये जानकारी कैसा लगा। अपनी राय आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो।